तो फाइनली गैस यहाँ पे इस सामसंग स्मार्टफोन में नीउ सॉफ्टेयर अपडेट के बाद सभी के बहुत जादा डिस्प्ले प्रॉब्लम्स आ रही थी और आज गैस सॉलूशन मिल गया है मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा सॉलूशन अगर आपके पास कोई भ स्मार्टफोन यूज करते हो और आपको इस टाइप की डिस्प्ले प्रॉब्लम फेस और यह फ्लिकर और यह ग्रीन टिंट मिल रहा है यलो टिंट जो भी प्रॉब्लम आ रही है इवन गैस आप यह वीडियो देखो इसका डिस्प्ले पूरी तरह से खराब हो चुका था औ मेरे बताय हूँ, solution की वजह से ठीक हो गया है पूरी तरह से और गैस मतलब और क्या ही चाहिए आप लोगों को अभी बताऊंगा इस वीडियो में आपको क्या करना है step by step सारा कुछ बताऊंगा तो इस वीडियो को आपको share करना चाहिए क्योंकि बहुत लोगों का इस वीड मैं आपको बताऊंगा उसके लिए हम लोग चलते हैं फोन के स्क्रीन में फिर देखते हैं आपको करना क्या पड़ेगा यहां पर सकते हो आप मेरे पास यह चीज़ ट्राइक कर सकते हो जिसके बाद आपको जो प्रॉब्लम वह ठीक हो जाएगा तो मेरे फोन में तो कोई भ आपको करना है क्या है मैं आपको स्टैब बाइस बताता हूं तो सिंपली गईस अगर आपके पास कोई भी स्मार्टफोन हो आप इसमें ट्राइ कर सकते हो इवन आईफोन में भी इसको आप ट्राइ कर सकते हो यहां पर यह चीज़ मैंने सैमसंग के साथ ट्राइ कर लिया अगर आपके पास कोई भी अधर कंपनी का स्मार्टफोन है तो आप भी उसके साथ ट्राइ कर सकते ह और comment में बता सकते हो खीक हुआ या फिर नहीं हुआ तो simply guys आपको कुछ भी नहीं करना है पहले आप लोगों को देख लेना है कि आपके फोन में जो बैटरी है न वो ठीक ठाक होना चाहिए बैटरी कम नहीं होना चाहिए नहीं तो थोड़ा सा दिक्कत करेगा ठीक तो यहां यहां पर लोगों को यहां पर आपको लोगों को लॉक की दिखेगा और यहां पर वॉल्यूम डाउन की दिखेगा किसी किसी के फोन में इस साइड भी हो सकता है वॉल्यूम डाउन की आपको कुछ भी नहीं करना है लॉक की और डाउन की को एक साथ प्रेस करना है मैं आपक सकते हो मैंने यहाँ पर प्रेस करके ही रखा है यहाँ पर स्क्रीन ओफ हो गया फिर भी आपको प्रेस करके रखना ही है जैसा कि आप देख सकते हो मैंने अभी तक इसको रखा हुआ है दबाके अब आप लोग देखो गईस यहाँ पर Samsung Galaxy M51 लिखा गया है Samsung लोगो अपने आप पाया है तो जब तक यह चीज आपको कोई भी फोन हो मतलब Samsung M51 मेरे पास एक्जामपल अगर आपके पास M31 या फिर अधर ब्रैंड का फोन है तो ऐसा आप लोगों को दिखना चाहिए जैसा स्विच आफ होता है तो शोड़ करता है ऐसा ही आप लोगों को दिखना चाहिए है वो ठीक हो जाएगा यहाँ पर गैस यही ट्रिक करने के बाद यहाँ पर से आमसंग गिलेक्सी एश 10E ठीक हुआ है और भी एक दो स्मार्टफोन जो है वो यह वाले स्मार्टफोन को ट्राई करने के बाद ठीक हुए है मैं आपको बता रहा हूं गैस यह थोड़ा सा टा अब इसका मतलब है कि हमारा जो फोन है वो अभी ऑन हो जाएगा जस्त थोड़े सेकंड में अब इसको पूरी तरह से ओन हो गया है इसको थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है जैसा कि आपको पता है सारे अप्रिकेशन वगेरा शो करने के लिए स्टार्टिंग ऐसा कि आपक आपको वही चीज करना है और यह जो मैंने अभी किया इसको आपको छै बार करना है जब तक ठीक नहीं होता मानलो एक बार करने के बाद अगर आपके डिस्प्ले में इंप्रूब्मेंट दिखती है या फिर डिस्प्ले पूरी तरह से ठीक हो गया है तो आपको दुबारा नहीं करना है लेकिन अगर आपका डिस्प्ले ठीक हो रहा या फिर अगर आपको लग रहा है कुछ भी ठीक नहीं हो फिर बी है आपको इसको पिर से करना है मतलब आप लोगोंगों को दस मिनट यूज करिए उसके बाद आपको यही सेम चीज करना है अब कई लोग बोलोगे कि मेरा डिस्पेय पूरी तरह से डैड है तो आप लोगों का डैड है लेकिन फोन तो चार्ज हो रहा है इसका मतलब फोन अन भी होगा और कैसे अन होगा वो आपको पता है तो अंदाज मे लेकिन अगर नई भी खोल पाओगे तो फोन अगर लॉक भी रहेगा तो भी कोई दिक्कत नहीं लॉक होने के बाद भी यह चीज होता है तो अगर लॉक है तो भी कोई दिक्कत नहीं हाँ अगर डिसी का फोन ओन होता है ऐसे ऐसे होता है तो भी आप कर सकते हो जैसे की गई कम से कम आपको इसको 6 बार ट्राई करना है, 6 बार ट्राई करना है, मिनीमम अगर ठीक नहीं होता है, तो मैक्सिमम आप 10 बार तक जा सकते हो, उसके बाद गारेंटी देता हूँ, अब यहाँ पर मेरे उपर कोई मत चड़ जाना, क्योंकि एक बंदे का ठीक हो गया है, इसलिए मैं वीडियो बना के बता रहा हूँ, अब आपके फोन में ओरिजिनल में क्या प्रॉब्लम वो आपको ही पता होगा, या फिर कुछ हाड़वेर का इशू होगा, तो वो फिर ठीक नहीं होगा, तो कोई मेरे उपर फालतुगा मत चड़ना, लेकिन जितना मेरे से बन रहा है नहीं बोला, कई लोग कमेंट में चड़ जाते हैं उसके बाद, तो मेंको अच्छा नहीं लगता, मैं आप लोगों का help करने के लिए यहाँ पे आया हूँ, तो मैं आप चाहता हूँ, कि जो मेरे अंदर है, जो मुझे पता है, उसके थुरू मैं आप लोगों की help करू, वर फिर मैं आपको next चीज बता रहा हूँ, आपको अपने phone को charge में लगाना है, यहाँ पे guys यह देख रहे हो, आपको जो भी original charger उसको अपने phone को charge में लगाना है, और charge जो है वो आपका होना चाहिए, यहाँ पे मैं आपको सिर्फ demo दिखा रहा हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे आ फोन जो है वो charging में लगा होना चाहिए, ठीक है, तो आपका display में problem है, अगर वो 10 बार या फिर 6 बार करने से ठीक नहीं होता, तो next चीज आपको यह try करना है उसके बाद, और इसको भी 6 से 10 बार आपको करना है, 10-10 minute का game देखे, तो यह चीज आपको दिखेगा, जब तक यह यह दिख रहा है, तब तक इसको आपको नहीं हटा रहा है, charging वाला इसको, तो guys यहाँ पर आप देख सकतो, यहाँ पर Samsung लिखा रहा है, अब आपको क्या है, इसको अपने phone को charging से निकाल देना है, charging से निकाल देना है, उसके बाद आपका phone यह वो start हो जाएगा, जैसा कि step में तो कोई issue नहीं है, लेकिन यहाँ पे अगर आपके socket में, मतलब आपके घर में current flow में कोई issue होगा, तो यह आप charge में लगाए हो, मानलो अगर आपका display थोड़ा सा खराब हो गया है, तो और जदा कुछ खराब हो सकता है, या फिर और जदा बहुत अच्छे से ठीक हो सकत step में, जब अपने phone को हम लोग charge भी लगाते हैं, बाकि first वाला step आप बे फिकर follow कर सकते हो, वहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है, second वाले में क्या है, जो current flow होता है न, और इस time हम लोग अपने phone को restart करते हैं, इस type से long press करके, तो थोड़ा सा इसको जटके लगते हैं अंदर मे अगर आपके घर में current अच्छे से flow नहीं हो रहा है, अर्थिंग अगरा proper नहीं है, उस condition में, तो यहाँ पे guys, मैं 90% बोरों कुछ भी नहीं होगा, लेकिन थोड़ी बहुत दिक्कत रहती है, इसलिए आपको पहले से बता दे रहा हूँ, ताकि problem होना तो कोई मेरी उपर मत अब यहाँ पे guys, मैं आप लोगों को restart problem हो रहा था, उसका solution दिया, सभी का ठीक हो गया है, जैसा कि आपको पता, especially Juno ने, जिनके पास M51 है, जिसको problem था, क्योंकि उनके motherboard में कोई issue नहीं था, तो motherboard में कोई issue नहीं था, software related जो भी है, वो मैंने बता दिया आप लोगों को, और सबका ठीक हुआ है guys, इस बात से कोई भी deny नहीं कर सकता, इसका भी ठीक हुआ है, वो comment में बता देना, तो उसी तरह से guys, यहाँ पे मैंने आपके display problem का भी solution लाया है, और यहाँ पे ठीक हुआ है, तभी मैं इस display problem का solution वीडियो लाया हूँ, इसलिए guys, मुझे time लगा लाने म और मैं बहुत अच्छे से research करने के बाद लाया हूँ, और thanks to यहाँ पे Instagram में एक भाई ने मेरा help किया, हम दोनों मिलके थोड़ा अच्छे से research कर रहे थे, क्योंकि आपको पता है कि मेरे phone में कोई भी दिक्कत नहीं है, तो यह भाई जो है, इन्होंने मेरा help किया, बहुत अ successful होती है, पर आप लोगों को यह दो चीज फॉलो कर लेना है, दोनों चीज आपको 6-6 बार करना है minimum, अगर ठीक नहीं होता है, तो अगर ठीक हो जाता है एक दो बार में ही, तो फिर कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, फिर तो खुशी-खुशी है, मतलब ठीक हो जाया, ठीक हो गया, तो अच्छी बात है, लेकिन यहाँ पर हो सकता है, ठीक हो जाएगा, थो होप गईज आपको इस आपको इस वीड़ीयो बहुत जादा पसंद में आया होगा, वीडियो कर पसंद आया है तो चैनल को अभी सब्स्क्राइब कर दो, वीडियो को शेर कर दो, थैंक्स फर वाचिंग गाइज